Hello friends, welcome back to my channel. Friends, क्या आपके घर में भी कोई एक ऐसी जगह है जहाँ कम रोशनी आती हो या ना के बराबर रोशनी आती हो, फिर भी आपको लगता है कि वहाँ पर एक प्लांट होना चाहिए? तो आपकी इस इच्छा को पूरा करने के लिए एक ऐसा प्लांट है जिसका नाम है ZZ plant और इसका बोटानिकल नेम है जामियोकुलकस जामियोफोलिया। तो आज का वीडियो है ZZ plant के बारे में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे ZZ plant के बारे में सभी ज़रूरी जानकारी, जैसे ZZ plant की देखभाल कैसे करें, उसे कैसी सनलाइट पसंद है, कैसे वेदर में वो अच्छे से ग्रो करता है और इसके लिए किस तरह की सॉइल होनी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ZZ plant में वाटरिंग की। ZZ plant को वाटर की बहुत कम ज़रूरत होती है। अगर आपने इसमें गलती से ज़्यादा वाटरिंग की तो ये प्लांट के लिए अच्छा नहीं है और इससे प्लांट मर सकता है, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। लेकिन अगर आपको प्लांट की पत्तियों पर कहीं भी धूल मिट्टी दिखाई दे तो आप नॉर्मल वाटर से उसकी पत्तियों पर स्प्रे कर सकते हैं। ऐसा करने से प्लांट पर लगी धूल मिट्टी अच्छे से साफ हो जाएगी। इसके अलावा आप किसी सूती कपड़े या कॉटन की मदद से भी प्लांट पर लगी धूल मिट्टी को साफ कर सकते हैं। लेकिन धूल मिट्टी हटाने के लिए प्लांट में हर बार पानी देना बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि ZZ plant को ज़्यादा वाटरिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। किसी भी प्लांट में ये चेक करने के लिए कि उसे पानी की कब ज़रूरत है, हम उसकी मिट्टी को चेक करते हैं। अगर मिट्टी डेढ़ से दो इंच तक सूखी हो तब हम उसमें वाटरिंग करते हैं। लेकिन ZZ plant के मामले में अगर आपको मिट्टी डेढ़ से दो इंच तक सूखी मिले, उसके बाद भी हम इसमें उतनी वाटरिंग नहीं करते जितनी अन्य प्लांट में, क्योंकि ज़्यादा वाटरिंग करने से इसकी पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं। ZZ plant ki care के मामले में आपको एक बात और याद रखनी है, प्लांट में कहीं भी आपको ख़राब पत्ती दिखाई दे तो उसे तुरंत रिमूव कर दें। जैसे मेरे प्लांट में ही पत्ती ख़राब थी तो मैंने इसको हटा दिया है। इसके अलावा आपको कोई पीली पत्ती या पीली टहनी नज़र आए तो उसको भी प्लांट से तुरंत हटा दें, क्योंकि ये प्लांट की ग्रोथ के लिए अच्छा नहीं होता। इसको तुरंत रिमूव कर देना ही प्लांट की ग्रोथ के लिए अच्छा माना जाता है। इसके अलावा जैसा कि मैंने वीडियो में शुरू में बताया कि ZZ plant बहुत कम रोशनी में भी अच्छे से ग्रो कर पाता है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ZZ plant एक सेमी शेड प्लांट है, जिसे डायरेक्ट सनलाइट तो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये कम रोशनी या अंधेरे कमरे जहां रोशनी ना के बराबर आती हो वहां भी अच्छे से ग्रो कर सकता है। अब बात करते हैं इसके टेम्परेचर की। ZZ plant को कैसा टेम्परेचर पसंद है? तो ZZ plant के लिए आइडियल टेम्परेचर 18 से 24 डिग्री सेल्सियस होता है। इससे थोड़ा ऊपर नीचे हो तो प्लांट को कोई परेशानी नहीं होती, पर इससे ज़्यादा ऊपर नीचे होने पर प्लांट को परेशानी होने लगती है।
अब बात करते हैं ZZ plant की सॉइल की। हमें ZZ plant के लिए किस तरह की सॉइल तैयार करनी है। तो फ्रेंड्स, ZZ plant की सॉइल हम वैसे ही तैयार करते हैं जैसे अन्य प्लांट की। बस ZZ plant की सॉइल को तैयार करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें इसमें कोकोपिट का यूज़ नहीं करना, क्योंकि कोकोपिट की प्रॉपर्टी होती है कि वह सॉइल में पानी को रोक कर रखता है, जो कि ZZ plant की ग्रोथ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। फ्रेंड्स, अगर आपको भी जानना है कि प्लांट्स की सॉइल को कैसे तैयार करते हैं तो इसका एक वीडियो मेरे चैनल पर पहले से है, आप उसको वॉच कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मैंने आज ZZ plant के बारे में सभी ज़रूरी जानकारी इस वीडियो में शेयर की है, लेकिन इसके बाद भी अगर आपका कोई डाउट हो तो आप प्लीज़ मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो। आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो like, share and subscribe my channel and thanks for watching.